हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि how to lock individual cells and protect sheet in Excel. मतलब कि किसी भी सेल को आप कैसे लॉक कर सकते हैं पासवर्ड के साथ या बिना पासवर्ड के साथ भी। आइए शुरू करते हैं दोस्तों। कुछ इसके 3-4 स्टेप हैं इस सारी एक्टिविटीज़ के, और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा। मैंने ये शीट बनाई है और मैं ये चाहूँगा कि जो मेरी ये शीट है, ये जो मेरी टेबल है, इसको मुझे लॉक करना है, इसमें कोई कुछ एडिट ना कर पाए अगर मैं कुछ इस शीट को किसी के साथ शेयर करूं तो। और बाकी इस टेबल के अलावा पूरे एरिया में कोई कुछ भी लिखे कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी आप देखेंगे मैं यहाँ पे जैसे अब यहाँ पे कुछ भी टाइप करूँगा तो ये टाइप हो जाएगा। इसके अंदर भी अगर मैं कुछ टाइप करता हूँ तो वो भी हो जाता है। तो अभी फ़िलहाल ये शीट पूरी तरह से अनप्रोटेक्ट है, बिना पासवर्ड के है। तो मुझे इस टेबल को ही सिर्फ प्रोटेक्ट करना है। जैसे मैंने आपको बताया था कि सिर्फ इंडिविजुअल सेल्स मैं प्रोटेक्ट करना सिखाऊंगा। तो इसके लिए स्टेप नंबर 1 रहेगा दोस्तों। ये कॉर्नर में आपको ये ट्रायंगल दिख रहा है, इसको आप यहाँ पे क्लिक करिए। इसे क्लिक करने के बाद माउस में राइट की दबाएंगे तो ये फॉर्मेट सेल का ऑप्शन खुलेगा। आप यहाँ पे फॉर्मेट सेल पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में ये सबसे इस बार पे सबसे लास्ट ऑप्शन प्रोटेक्शन का आ रहा है, और यहाँ पे आपको नीचे दो ऑप्शन मिलेंगे, एक लॉक्ड और एक हिडन। लॉक जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे टिक मार्क मिलेगा। आपको क्या करना है, आपको यहाँ से टिक मार्क हटा देना है और इसको ओके कर देना है। मैं फिर से बता दूंगा आपको इस ट्रायंगल पे जाके जिससे कि पूरी शीट यहाँ पे सेलेक्ट हो और आपको उस पूरी शीट को अनलॉक करना है। ठीक है जी। अभी तक इस शीट में कुछ ऐसे चेंजेस हुए नहीं है जो आप चाह रहे हैं। तो अब जो स्टेप नंबर 2 है, दूसरा स्टेप है वो ये कि आप उस पूरी टेबल को आप सेलेक्ट करिए जितना आपको लॉक करना है, उसमें फिर से राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे फॉर्मेट सेल आएगा और फॉर्मेट सेल आप यहाँ से भी निकाल सकते हैं, इससे भी, इस ऑप्शन से भी, यहाँ से भी निकल जाएगा। तो मैं जस्ट यहाँ से बताना चाह रहा हूँ आपको, फॉर्मेट सेल, फिर से वही ऑप्शन, और यहाँ पे लॉक को आप क्लिक कर देना और ये ओके। तो अभी भी जो आप चाह रहे हो वो अभी भी नहीं हुआ है। अब इसके लिए हम क्या करेंगे, फाइनल स्टेप नंबर 3 करेंगे। स्टेप नंबर 3 कहाँ पे है, ये है रिव्यू में। रिव्यू में जाएंगे, रिव्यू में ऑप्शन है प्रोटेक्ट शीट, प्रोटेक्ट पे यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये जो तो पहले जो ऑप्शन जो यहाँ पे ऑप्शन आ रहे हैं प्रोटेक्ट शीट को आप इसको करिए यहाँ पे tick, tick by default tick ही है। और पहले जो दो ऑप्शन है सिलेक्ट लॉक सेल और सिलेक्ट अनलॉक सेल, ये आप दोनों टिक कर दीजिए। अगर इसमें आप कोई पासवर्ड लगाना चाहें तो पासवर्ड लगा सकते हैं, अगर पासवर्ड नहीं भी लगाना चाहें तो आप इसको एज it is यहाँ पे ओके कर सकते हैं। तो ये अब हमारे 3 स्टेप में ये शीट आपकी प्रोटेक्ट हो गई है। आप यहाँ पे जैसे लिखेंगे, यहाँ पे जैसे मेरा नाम विनोद है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, कोई इशू नहीं है। बट मैं अगर यहाँ पे लिखूँगा तो ये नहीं लिखेगा। मैं जैसे यहाँ पे कुछ करूँगा तो ये नहीं लिखा जाएगा। इस टेबल के बाहर अगर मैं कुछ भी लिखूँगा तो वो लिखा जा सकता है, बट इस टेबल में कुछ नहीं। इसके अलावा अब मुझे अगर मान लो इसको अनप्रोटेक्ट करना है तो मैं यहाँ पे सिंपल जाके अनप्रोटेक्ट कर देता हूँ। ये पूरी शीट अब अनप्रोटेक्ट हो गई है, मैं यहाँ पे कुछ भी लिख सकता हूँ। ठीक है दोस्तों, अब अगर मुझे इस शीट को पासवर्ड लगाना है तो प्रोटेक्ट शीट में जाऊँगा और पासवर्ड मैं जो भी लगाऊंगा कुछ भी लगा सकता हूँ। मैं पासवर्ड लगाया मैंने एक बार, इसी पासवर्ड को दोबारा वेरीफाई करना है और ओके कर देना है। ठीक है, तो अब मैं यहाँ पे जैसे लिखूँगा तो ये प्रोटेक्ट शीट है। अब इसको अगर कुछ किसी को लिखना है तो वो अनप्रोटेक्ट करना पड़ेगा, और वो अनप्रोटेक्ट तब होगा जब यहाँ पे कोई पासवर्ड होगा। इसके अलावा यहाँ पे मैं कुछ भी लिख सकता हूँ। दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसे लगी आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.